ताउ आज भी मेरा रोष्ट करने का मन कर रहा है किसको करू अब ए उस गधे ट्रक डाइवर को करो तुझे भी फेम मिलेगा और अपनी वीडियो भी वाइरल हो जाएगी ठीक है ताउ अब तो करना ही पड़ेगा अर्ज किया है कि सोशल मीडिया पे फेमस होने के लिए ना चाहिए टैलेंट ना चाहिए मेहनत और अगर आपको भी रेसीवे के साथ ट्रक ड्राइविंग आती होगी तो आपको भी मिल जाएगी जन्नत क्या बोला तुमने तेल चड़ा हुआ है अब ऐसे लग रहा है तेल नहीं चड़ावा तूस पे चड़ा हुआ है और मुझे पता है कि तू अपने वीडियो में 10-10 दिन का तेल यूस करता है और फिर भी लोगों को लगता है कि तू मासूम है अब मैं तू बोलूँगा तू मासूम नहीं लोडा लसून है अब जार इसमें चिकन डालने के लिए तो दोनों अब एक साथ होगा चिकन भी हो जाएगा प्याज जो है कि पुरा सो पसंड होते हो तो मेरा चिकन भी जो हो भी भून जाएगा दोस्तों मेरा खाना बन चुका है अब जारे मसारा डालने के लिए ये तुमारा बेटा है लेकिन तुमारे और उसकी शकल बिल्कुल मैच नहीं करती लगता है उस रात को पडोसी आया था गर पे देखे सुबम भी आया हुआ खाने के लिए गाड़ी में अबे भाई तुने बनाया तो तु बोलेगा ही ना कि टेस्टिदार बना है खाना लेकिन हम के से मानू कि अच्छा बना है खाना अडे तुझसे प्रूब करने के लिए बोला था आपने बेटे से जबरदस्ति बुलवाने नहीं और इधर साप साप दीख रहा है कि वो भी जबरदस्ति बोल रहा है बलकि उसके मन में कुछ अलगी चल रहा है बोस्टिके ने खाना इतना बक्वास बनाया फिर भी उपर से तारिप करने को बोल रहा है हाई पहली बात तो सब्सक्राइब होता है ससकाओ नहीं और जब तुम जैसे गदे यूटूबर बनते हैं ना तो उनके मुझसे ऐसे ही शब्द निकलते है दोस्तो अभी यहाँ पे सुबह के साथ बजरे और हम लोग रुके है ओईयो होटेल में और यहाँ पे गोवा में हमें हर महिने में एक बार आना ही पड़ता है पापा पापा आप हमारी प्राइवेट बाते पबलिक के सामने बता रहे हो एसा मत करो उसे प्राइवेट ही रहने दो अबे भाई तू किसे डाइवेटिंग करने को बोल रहा है जिसका करियर ही खाने पिने से चल रहा है और अगर इसने डाइटिंग कर भी ली तो इसके वीडियो देखेगा कौन क्योंकि इसके वीवर्स तो इसके रेसिपी और खाने को देखने आते है काईस मुझे पता है कि आप भी कभी कभी अपने पिछवारे से धुआ छोड़ते हैं पर भाई इतना कौन छोड़ता है कि सामने वाली की हालत कुछ एसी हो जाए दोस्तो आज से कंटेन्यू मैंने पाच दिन टटी नहीं की और पास दिन होगे भैस की तरह चिकन की भाजी खा रहा हूँ इसलिए मेरे पाद का बास बहुत आ रहा है दोस्तो हम तो 25-30 साल से ड्रैवरी कर रहे हैं और हमरा लाइफ कैसा था आप लोग भी देख रहे हैं कि पहले हम लोग मेरे पास पहले कुछ भी नहीं था अब आप लोग दो मेरे पास बहुत आप लोग दो मेरे लेकिन आज का जमाना ऐसे आ गया है कि आप दो मेरे तो घर भी तैयार होने लगे है हाँ तो गाइस बस आज के लिए इतना ही और अगर आपको वीडियो पसना होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले हाँ तो चलिए मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए बाई